हेलो दोस्तों आज हम डिसकस करने वाले हैं कि डिस्टल रुपिया करेंसी क्या होती है ये हाल में ही हमारे प्रधान मंत्री श्री नरिंद मोदी जी के द्वारा ये लॉंच की गई है ये 1 नमबर 2022 को ये डिस्टल करेंसी पाइलेट प्रोजेक्ट के तोर पर लॉंच की गई ह दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखें इसमें आपको पूरी जानकारी सही से मिल जाएगी ये डिस्टल करेंसी क्या होती है इसको जान लेते हैं ये करेंसी या रुपिया पूरी तरह से डिस्टल होगा डिस्टल का मतलब होता है कि अंकिये रूप जिसे केबल स्क्रीन प digit के रूप में होगी, यानि अंकिये रूप होगा उसका, जिसे हम केबल महसूस नहीं कर सकते, जिसे केबल हम देख सकते हैं, आइए हम इसकी विससताइं देख लेते हैं, इस प्रकार की करेंसी को हम केबल स्क्रीन पर ही देख सकते हैं, इसे छुआ नहीं जा सकता, अर्थिया महसुस नहीं किया जा सकता जैसे जो हमारी offline currency होते है जिसे हम note बोलते हैं उसको हम छू सकते हैं महसुस करते हैं कि ये रुपे हैं ये notes हैं digital currency को एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर आसानी से transfer किया जा सकता है इसमें चोरी या loot part का खत्रा ना के बरावर रहता है इसलिए एक currency बनाई गई है digital currency दोस्तों अब हम जानने वाले हैं कि जो RVI ने जो digital mudra launch की है इसकी क्या वज़े रही होगी क्यों इसे launch किया गया इसकी जरूरत क्यों पड़ी ये UPSC में पूछा जा सकता है इंटर्वियू में तो हम बता दें दोस्तों जो बलेक मनी को रोका जा सकता है इसके जरीए और ब्रहस्टा चार पर लगाम लगेगी जो करपसन हो रहा है उस पर हम इसके द्वारा आसानी से लगाम लगा सकते हैं और जो currency की पूरी जानकारी RVI के पास रहेगी क्योंकि ये currency डिजिटल रूप में होगी जब भी ट्रांसफर की जाएगी तो वो RVI के निगरानी में होगी और उस पर जो RVI संस्ता है जो हमारे देश की वो इस पर पैनी नजर बनाए रखेगी कि कहां से कहां तक कितना ट्रांसफर हो रहा है और जो डिजिटल करंसी है उसको अगर जो भी black money होगो वो आसानी से RBI उसे पकड़ लेगी उस पर तुरंच सीज कर देगी इसलिए ये डिजिटल मुद्रा बनाएगी है ये दोस्तों आब हम जानने वालें कि जो डिजिटल मुद्रा है भारत में ये दो प्रकार से लॉंच की जाएगी पहला है wholesale transaction दूसरा है retail transaction दोस्तों ये दो प्रकार से लॉंच की जाएगी एक होगी wholesale और दूसरी होगी retail transaction कई देशों में डिजिटल करंसी का उपयोग जोरो सोरों से हो रहा है जिसे अमेरिका में बिटकॉइन नाम की डिजिटल करंसी उपयोग में लाई जाती है और भी विविन नैसे देश हैं जहाँ पर डिजिटल करंसी का इस्तुमौल किया जा रहा है इसी को देखते हुए भारत ने भी एक अदम उठाया कि हम अपने देश में डिजिटल करंसी लाँच करेंगे और जो भी हमारा बैपार वगेरा होता है ट्रेड वगेरा होता है उसको उसमें आसानी और ट्रेड को बहुत ज़्यादा इजी बनाया जाएगा जो भी बैपारी लोग हैं जो विदेशों में जाते हैं वो टांसपर अपने पेसों का टांसपर बहुत ही आसानी और शोगम तरीके से कर सकते हैं इसलिए डिजिटल एरुपिया करंसी की जरूरत पड़ी है अपने भारत देश में दोस्तों इसी तरह से UPSC से जुड़े टॉपिक की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमें रंतर सुजाओ देते रहें कि आपको किस तरह की वीडियो चाहिए जिस तरह की आपकी वीडियो अगर अपनी वनवानी हो तो आप कमेंट कर दीजिए हम उस पर तुरंत ही एक्सन लेंगे और उस टॉपिक पर वीडियो बनाएंगे जाहिन जावारत